तो आखिरकार इंतजार खत्म हो गया। इतने दिन से जो खोजैया चल रही थी वो आखिरकार पूरा हो गया है। ashok mahto की शादी हो गई है। ashok mahto ने शादी कर ली। ashok mahto, शायद आपको पता नहीं होगा, अमित लोढ़ा के ऊपर एक वेब सीरीज बनी थी खाकी, जिसमें ashok mahto पर ही वो वेब सीरीज बनी थी। ashok mahto हिस्ट्री सीटर हैं, सत्रह साल बाद जेल से छूटे हैं और, और उन्होंने शादी कर ली है। ऐसी खबरें चल रही थी कि उनके लिए लड़की ढूंढी जा रही है और लड़की कुर्मी समाज की ही हो और लड़की मोकामा विधानसभा क्षेत्र की हो। और आखिरकार ashok mahto की शादी हो गई। और ashok mahto की शादी इसीलिए खास है क्योंकि पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर इस बात की चर्चा थी कि लालू यादव के द्वारा उन्हें शादी करने को कहा गया था और मुंगेर लोकसभा सीट से पत्नी को टिकट देकर चुनाव लड़ाने की रणनीति पर सलाह दी गई थी उन्हें। ashok mahto आरजेडी के पोस्टर पर, आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे और मुंगेर लोकसभा सीट Lalan Singh के खिलाफ ताल ठोकेंगे। Lalan Singh के खिलाफ चुनाव लड़ना इतना आसान नहीं है और Lalan Singh के खिलाफ इसीलिए लालू यादव ने रणनीति बनाई थी कि ashok mahto को चुनाव लड़ाया जाए। ashok mahto के बारे में आप जानते हैं, हिस्ट्री सीटर रह चुके हैं, सत्रह साल जेल काट चुके हैं और वेब सीरीज जो बनी थी खाकी, उसके बाद ashok mahto का नाम अचानक से सुर्खियों में आया था। हालांकि उससे पहले जो उस वो दौर था उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर दो हज़ार चार तक ashok mahto लगातार सुर्खियों में रहे थे। ashok mahto और अखिलेश सिंह के खिलाफ के बीच में गैंगवार चलता था उस वक्त। और अब ashok mahto जब जेल से छूटे हैं तो उन्हें मुंगेर से चुनाव लड़ाने के लिए लालू यादव चाहते हैं कि मुंगेर से वो चुनाव लड़े Lalan Singh के खिलाफ, लेकिन ashok mahto खुद तो चुनाव नहीं लड़ सकते, इसीलिए उनके लिए लड़की ढूंढी जा रही थी। और आखिरकार इस रणनीति पर काम हुआ, लड़की ढूंढी गई, लड़की मिल भी गई। तो ashok mahto ने बीती रात को शादी रचाई है। सोशल मीडिया पर इस बात की खूब चर्चा भी हो रही है कि मुंगेर लोकसभा सीट से Lalan Singh को ashok mahto टक्कर देंगे। अब देखने वाली बात होगी कि ashok mahto टक्कर देंगे या नहीं, लेकिन ashok mahto लगातार क्षेत्र में घूम रहे हैं और <coughs> नारे भी लग रहे हैं उनके समर्थन में कि देखो देखो शेर आया, शेर आया, इस तरह के नारे लग रहे हैं और ashok mahto जीतेगा, ये सब नारे लग रहे हैं। और खबर है, पक्की खबर है कि ashok mahto Lalan Singh के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। अब रास्ता साफ हो गया है क्योंकि ashok mahto की शादी हो गई है। सूत्रों से मिली जानकारी में बताया गया कि ashok mahto के द्वारा पटना के बख्तियारपुर स्थित करौता गांव के माता जगदम्बा स्थान मंदिर में मंगलवार की रात को शादी रचाई गई है। बताया जाता है कि मुंगेर के बरियारपुर गांव निवासी युवती से ashok mahto ने शादी रचाई है। वह पहले दिल्ली में रहकर जॉब कर रही थी। वहीं इस शादी में बड़ी संख्या में लोगों की भी भागीदारी हुई है। ashok mahto के पत्नी को ही राजद से टिकट देने की बात चर्चा में है। बता दें कि ashok mahto nawada जिला के वारसलीगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत कोननपुर गांव निवासी हैं। 50 वर्षीय ashok mahto कई मामलों में 17 वर्षों तक जेल में रहे। वहां से रिहा होने के बाद एक बार फिर से बिहार की राजनीति में सुर्खियों में आए हैं और अब शादी रचाकर राजनीति में अपनी दखल देने जा रहे हैं। तो बड़ी खबर, ashok mahto ने शादी रचा ली है और अब रास्ता साफ हो गया है। जो खबरें चल रही थी कि लालू यादव ने उनको सलाह दी थी कि शादी कर लो और शादी करने के बाद तुम्हारी पत्नी को टिकट देंगे और चुनाव लड़वाएंगे ललन सिंह के खिलाफ, तो अब रास्ता साफ हो गया है। ashok mahto की शादी हो गई है और अब ashok mahto Lalan Singh के खिलाफ ताल ठोकेंगे मुंगेर लोकसभा सीट से। तो देखिए, बड़ा ही दिलचस्प मुकाबला हो गया है, जहां एक तरफ ललन सिंह के खिलाफ ashok mahto होंगे, वहीं यह भी खबर आ रही है कि पप्पू यादव की डील हो गई है आरजेडी से। बीती रात को उन्होंने लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से मुलाकात की है और अब फिर से पप्पू यादव लोकसभा सीट पूर्णिया से ताल ठोकेंगे। पूर्णिया में उन्होंने एक जनसभा को भी संबोधित किया और लगातार सक्रिय हैं पप्पू यादव, घूम रहे हैं पूरे पूर्णिया में और जनता का भी उन्हें अपार समर्थन मिल रहा है। और ऐसे में बड़ा दिलचस्प हो गया है मुकाबला यहां पर। जो बाहुबलियों की एंट्री हुई है राजनीति में और आने वाले लोकसभा चुनाव में अब देखना होगा कि कौन से बाहुबली किस सीट से चुनाव जीत जाते हैं। आ, खबर है कि पूर्णिया से पप्पू यादव और मुंगेर से ashok mahto चुनाव लड़ेंगे। ashok mahto जो कि खाकी वेब सीरीज में, जिनके ऊपर फिल्म बनी थी, वेब सीरीज बनी थी ashok mahto के ऊपर, वही ashok mahto 17 साल बाद जब जेल से छूटे तो उन्हें लालू यादव ने कहा कि आपको चुनाव लड़ना है और आपको शादी करना पड़ेगा। शादी उन्होंने की, लड़की ढूंढी गई उनके लिए, शादी हो गई है ashok mahto की, ऐसी खबरें हैं। और जो तस्वीर सामने आई है उससे साफ हो गया है कि ashok mahto ने शादी रचा ली है और अब ashok mahto ताल ठोकेंगे ललन सिंह के खिलाफ। एनडीए में सीटों का बंटवारा हो गया है, लेकिन इंडिया गठबंधन में बिहार में बात कर रहे हैं, सीटों का अभी बंटवारा नहीं हुआ है। कहा जा रहा है कि कुछ सीटों को लेकर आरजेडी और कांग्रेस में खींचतान है। कन्हैया कुमार को लेकर संशय की स्थिति है। बेगूसराय सीट है, वहां से सीपीआई को चुनाव लड़ाना, सीपीआई चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन कांग्रेस से कन्हैया कुमार ताल ठोकना चाहते हैं बेगूसराय से। आपको याद होगा पिछले लोकसभा चुनाव में भी गिरिराज सिंह के खिलाफ वो चुनाव लड़े थे और काफी जबरदस्त टक्कर दी थी उन्होंने गिरिराज सिंह को, हालांकि हार गए थे, लेकिन इस बार फिर से ताल ठोकना चाहते हैं कन्हैया कुमार। लेकिन अब देखना दिलचस्प होगा कि बेगूसराय सीट किसके पाले में जाती है। आ, लेकिन फिलहाल जो खबर आ रही है कि ashok mahto ने शादी रचा ली है और ashok mahto की शादी हो गई है, यानी अब साफ हो गया है टिकट उन्हें मिलेगा आरजेडी से और अब वो चुनाव लड़ेंगे ललन सिंह के खिलाफ। जेडीयू के पूर्व अध्यक्ष ललन सिंह, ललन सिंह के खिलाफ चुनाव लड़ना आसान नहीं। ऐसे में लालू यादव ने रणनीति बनाई कि अगड़ों और पिछड़ों की लड़ाई करवाई जाए और जहां अगड़ों का प्रतिनिधित्व ललन सिंह करेंगे वहीं पिछड़ों का प्रतिनिधित्व ashok mahto करने वाले हैं। और अब देखना होगा कि अगड़ों और पिछड़ों की इस लड़ाई में जीत किसकी होती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें darsh news.